हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम फिर से आप लोग के लिए कुछ ज़रूरी न्यूज़ लेकर के आए हैं, जिसमें जो मैंने सबसे पहले जो है वर्करों के हवाले से है, जिसका जो है मतलब काम का दिन पहले पाँच था, यानी हफ्ते में पाँच दिन काम करना पड़ता था, दो दिन छुट्टी होती थी। अभी क्या है कि चार दिन काम करना है, तीन दिन छुट्टी है। तो उसके हवाले से पूरी जानकारी आपको तफसील से देंगे। और उसके बाद में दुबई की न्यूज़ जो मैंने बताई थी कि मतलब जो लोग गैर कानूनी तरीके से रहते हैं वो लोग अप्लाई करें, उनके हवाले से है। और कुछ न्यूज़, और एक न्यूज़ जो है मतलब इकामा के खिलाफ वर्जी करने वाले जो पकड़े गए उनके हवाले से। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें। और आप लोगों से एक और गुजारिश है कि प्लीज़, मैं जानता हूँ मैं अरबी सिखा रहा था, अभी इस चैनल पर मैंने न्यूज़ बताना शुरू किया है तो व्यूज़ हमारे कम होते जा रहे हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी ऑल पर कर दें कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। तो अगर आप हमारा सपोर्ट करेंगे, वीडियो को आगे शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, comment करेंगे, तो वीडियो और लोगों तक जाएगी, मुझसे और लोग जुड़ेंगे, जिससे मेरा हौसला बढ़ेगा और मैं अच्छी वीडियोस और न्यूज़ बनाने की कोशिश करूंगा, आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इकामा के खिलाफ वर्जी से जितने लोग पकड़े गए हैं उनके हवाले से। कैद जुर्माने और मुल्क बदरी passport अथॉरिटी ने रिहाइश और काम के जवाबित के खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ तेईस हजार आठ सौ इकहत्तर इंतजामी फैसले जारी किए हैं। यानी तेईस हजार आठ सौ इकहत्तर लोग जो है पकड़े गए हैं, जिसमें जनरल डायरेक्टर ऑफ passport ने मुख्तलिफ इलाके passport महकमों में अपनी इंतजामी कमेटियों कमेटियों के जरिए सफ़र चौदह सौ छियालीस हिजरी के महीने में शहरियों और रिहायशियों के खिलाफ तेईस हजार आठ सौ इकहत्तर इंतजामी फैसले जारी किए हैं। रिहायशी काम और शहरी हिफाजत ज़वाबित के खिलाफ वर्जी करने वाले सजाए कैद, जुर्माने और मुल्क बदरी के दरमियान मुख्तलिफ होती है। यानी इसमें जो है कुल तेईस हजार आठ सौ इकहत्तर लोग पकड़े गए हैं। इन लोगों के खिलाफ जो मतलब जिन लोगों ने इकामा खिलाफ वर्जी किया या फिर जो लोग बॉर्डर क्रॉस करके आए, जो लोग गैर कानूनी तरीके से यहाँ पर दाखिल हुए, उनके हवाले से दुबई में मोहलत के पिछले हफ्ते के दौरान उन्नीस हजार गैर कानूनी तारकीन की दरख्वास्तें, यानी जो इन लोगों ने एक सिस्टम चालू किया था कि जो लोग गैर कानूनी तरीके से रह रह रहे हैं वो अब अपना अप्लाई करके और जो है मतलब यहाँ से जा सकते हैं, जिसमें उन्नीस हजार कुछ लोगों ने जो है अप्लाई ऑलरेडी कर दिया है। और इसमें से 98 परसेंट लोगों का 48 घंटे के अंदर जो है मामला फाइनल कर दिया गया, उनका जो केस था जो कुछ भी था वो सॉल्व कर दिया गया है। तो अब ये लोग बहुत आसानी से दुबई से अपने घर वापस जा सकते हैं और जो लोग कानूनी तरीके से वहां पर रहना चाहते हैं वो रह सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों सीधा उस न्यूज़ की तरफ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थोड़ा इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करता हूँ, इंग्लिश में। <clears throat> As the first company in Makkah, in uh, Saudi company begin employment its decision to reduce working days to four days a week without reducing the salary of this employee. इनका कहना है कि हफ्ते में सिर्फ 4 दिन काम होगा और वर्किंग डे निकाल करके चार तीन दिन छुट्टी होगी, उसके बाद में जो छुट्टी दी जाएगी उसका पैसा सैलरी भी नहीं काटी जाएगी, सैलरी जो आपकी पूरी है वो पूरी सैलरी आपको मिलेगी। तो दोस्तों ये <clears throat> कुछ ज़रूरी न्यूज़ थी जो आप लोगों को बता दिया। वीडियो आपको कैसी लगी फिर से आप लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ comment लाइक शेयर ज़रूर करें, जिससे हमारा हौसला बढ़े, लोगों तक वीडियो पहुंचे और हम अपना काम और जिम्मेदारी से कर सकें। तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑल पर करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलता हूं इंशाल्लाह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।